Hi friends, welcome to E pharmacy study. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं pharmacology की। दोस्तों आपको ये हार्ड सब्जेक्ट लगता होगा, या फिर अगर आप फर्स्ट ईयर D.PHARM में भी हो या फिर फर्स्ट ईयर B.PHARM में भी हो और आपने अगर ये सब्जेक्ट स्टडी नहीं किया है, पर ज़रूर से इसके बारे में थोड़ा कुछ तो सुना ही होगा कि फार्मेसी में एक हार्ड सा सब्जेक्ट होता है जिसका नाम है pharmacology. तो आज की इस वीडियो में हम इसी पर बात करने वाले हैं कि क्या ये सच में हार्ड है, क्या आपको इस, ये हार्ड होने वाला है, किस तरह से इसकी स्टडी करनी है और कुछ टिप या फिर ट्रिक्स भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को आप आखिर तक के ज़रूर देखिएगा। पर इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबा दीजिए, क्योंकि अगर आप सब्सक्राइब करके भी रखते हैं फिर भी अगर आपने बेल आइकॉन नहीं प्रेस किया है तो इसका कोई फ़ायदा नहीं होता है, नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको नहीं आती है। पर अगर आप बेल आइकॉन प्रेस कर देते हैं तो न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक के ईजिली पहुंच सकेगी। तो चलिए शुरू कर देते हैं। तो दोस्तों जैसे कि मैंने कहा, pharmacology की स्टडी आपको करनी कैसे है। सबसे पहले तो आपकी एक कन्फ्यूजन मैं क्लियर कर दूं कि pharmacology जो है बिल्कुल भी हार्ड नहीं है अगर आप इसे समझ लेते हैं तो। पर अगर आप जा रहे हैं मगअप के लिए, रट्टा मारने के लिए, तो यही आपके लिए सबसे हार्ड सब्जेक्ट यहाँ पर हो सकता है। और अगर हम बात करें D.PHARM लेवल बुक की, तो मैंने कई बार अपनी वीडियो में कहा है कि आप pharmacology के लिए A V Yadav book use कीजिए, जो कि बिल्कुल बेस्ट है D.PHARM के लिए। और अगर B.PHARM की बात करें तो त्रिपाठी वगैरह की बुक्स है जो कि अच्छी है स्टडी करने के लिए, बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में यहाँ पर सब कुछ दिया गया होता है। तो बात करते हैं अब कुछ इसकी स्टडी कैसी करनी है, पर उससे पहले हमें ये जानना होगा कि pharmacology में आता क्या है। तो pharmacology की अगर हम डेफिनेशन देखें तो उसके डेफिनेशन में ही उसमें क्या-क्या आने वाला है वो सब कुछ है। तो pharmacology के जो मेन टू टाइप्स होते हैं, एक फार्माकोकाइनेटिक और डायनामिक, यानी कि इन दोनों में आपको कुछ इस तरह की स्टडी करनी होती है। एक में आपको ड्रग आपकी बॉडी में जाने के बाद आपकी बॉडी ड्रग के साथ क्या करती है ये आपको एक पार्ट में स्टडी करना होता है, और सेकंड में करना होता है कि आपकी बॉडी के साथ ड्रग क्या करता है, यानी मेडिसिन क्या करती है। तो ये हुई टोटल pharmacology, बस इसी पर pharmacology बेस है। फिर आपको इसमें सब कुछ स्टडी करनी होगी, यानी कि फर्स्ट ईयर D.PHARM में आप जो है एच ई पी सीख रहे हो, जिसमें कि आप सारी सिस्टम सीख रहे हो, यूरिनरी, डाइजेस्टिव या फिर को-, जो कोई भी आपकी सिस्टम हो, रिप्रोडक्टिव, वो सारी आप सिस्टम फर्स्ट ईयर में सीखने वाला। अब वो सिस्टम में ड्रग कैसे एक्ट करता है वो आप सेकंड ईयर में सीखने वाले हो। तो अगर आप फर्स्ट ईयर में ठीक ठाक से ध्यान देते हो तो cology से ईजी सब्जेक्ट आपको कोई नहीं होगा। और अगर हम फाइनल पेपर की बात करें तो ये सबसे स्कोरिंग सब्जेक्ट होता है cology, क्योंकि एक जो यहाँ पर क्वेश्चन आता है जो कि होता है I think 14 marks का, वन फोर फोर्टीन मार्क्स का। तो इसमें बस आपको एक एक वर्ड लिखना होता है, किसी ड्रग का डोज या फिर किसी जो है डिसीज़ का आपको बस एंटीडोट वगैरह यानी पॉइजन का एंटीडोट वगैरह लिखना होता है, बस एक वर्ड, तो ऐसे आपको 14 मार्क्स तो इजीली यहाँ पर मिल जाते हैं। उसके अलावा जो फर्स्ट क्वेश्चन होता है वो होता है 10 और 20 मार्क्स का, तो यहाँ पर 34 मार्क्स जो है आपके इजीली यहाँ पर कवर हो जाते हैं। अब उसके बाद बढ़ते हैं इसकी स्टडी कैसे करनी है। तो बस जो इसमें बाकी तो अगर आप ए वी यादव की बात करें तो उसमें टोटल 14 चैप्टर दिए गए हैं, फोर ज़ीरो फोर्टी, और उसमें से अगर कुल 20 या 25 चैप्टर ऐसे हैं जो कि बिल्कुल एक या दो या फिर तीन पेज के हैं, तो वो बिल्कुल ईजी है। जो कुछ बड़े चैप्टर्स आते हैं वो यहाँ पर कुछ सी वी एस वगैरह है, तो वो भी अगर आप ठीक से समझते हैं उसमें तो यहाँ पर कोई भी हार्ड आपको नहीं जाने वाला। उसके बाद भी जो पिछली तीन या चार साल की जो क्वेश्चन पेपर्स होती है उसमें से जो हर बार रिपीट होते हैं ऐसे क्वेश्चन निकालिए और वो ज़्यादातर उस पर ध्यान दीजिए, जिससे कि आपको और भी यहाँ पर स्टडी करना ईजी हो जाने वाला है। और इसके बाद कुछ क्लासिफिकेशन यहाँ पर आते हैं जो कि आपको डबल डबल आते हैं, यानी कि पीसी में भी आपको यानी फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री सेकंड में भी आपको वही होते हैं, प्लस pharmacology में भी आपको वही करने होते हैं। बस यहाँ कुछ डिफरेंस आ जाता है एग्जाम्पल्स वगैरह का, पर अगर आप नहीं कर पा रहे हो तो कोई भी एक एग्जाम्पल अगर आप लिख लेते हो पीसी में के cology में या फिर cology के पीसी में, तो यहाँ पर कुछ एक्सटेंट तक चल सकता है। तो इतना ईजी है pharmacology है। उसके बाद भी कुछ ऐसे चैप्टर्स हैं जिसमें कि आपको टोटली आपके नॉलेज पर लिखना होता है, यानी कि आपको सब कुछ समझ लेना होता है, उसके बाद वहाँ पर आंसर देने होते हैं। अब जो pharmacology के चैप्टर्स हैं उस पर टोटल हर एक चैप्टर पर मैं वीडियो बनाने वाला हूँ। इसके पहले भी मैंने pharmacology के कुछ रीजंस होते हैं उसमें उस पर वीडियो बनाई है। अब ये रीजंस क्या होते हैं, तो रीजन जो है उसका भी एक सेपरेट क्वेश्चन होता है, बस आपको साइंटिफिक रीज़न देने होते हैं, जैसे कि आप स्कूल में लिखते थे कि वाई, एक एग्जांपल मैं आपको बता देता हूँ कि why tetracycline is not given with milk, यानी कि टेट्रासाइक्लिन जो ड्रग है वो मिल्क के साथ क्यों नहीं देते। तो बस इसका रीज़न आपको कुछ टू या थ्री सिंपल लाइन्स में लिखना है कि टेट्रासाइक्लिन को अगर हम मिल्क के साथ देते हैं तो वो एक कॉम्प्लेक्स फॉर्म करता है, क्योंकि मिल्क में होता है कैल्शियम, और जब कैल्शियम के साथ टेट्रासाइक्लिन रिएक्ट होता है तो वो एक कॉम्प्लेक्स फॉर्म करता है जो कि इनसोल्यूबल होता है, जिससे कि उसका एब्जॉर्प्शन नहीं हो पाता। बस इतने ईजी वे में आपको यहाँ पर रीज़न के आंसर देने होते हैं जो कि 20 मार्क के होते हैं। तो जैसे पहले हमने 34 मार्क्स काउंट किए थे प्लस ये ट्वेंटी, ट्वेंटी, तो यहाँ पर हो गए 54 मार्क्स। तो बस आपका मोर देन 60 और 70% पेपर यहाँ पर आउट ऑफ का कवर हो चुका है। यहाँ पर ऐसी कोई चीज़ नहीं कि जहाँ पर आपके मार्क कट हो। तो अब बचा बस 20 या 25 मार्क का पेपर, तो वो भी आप इजीली लिख सकते हो। वो कैसे लिखना है वो भी मैं आपको आने वाली सारी वीडियो में बताने वाला हूँ। तो बस आज की वीडियो यही तक थी। अभी तक आपने अगर बेल आइकॉन को प्रेस नहीं किया है तो ये बहुत ज़रूरी है, बेल आइकॉन को आप प्रेस कर दीजिए। आपने पिछले भी देखा होगा कि मैं हर कमेंट में भी आपको यही कह रहा हूँ, क्योंकि अगर आपने सब्सक्राइब कर लिया है अगर बेल आइकॉन को नहीं प्रेस किया है तो इसका कोई फ़ायदा नहीं होता है, क्योंकि न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक नहीं पहुंचती है। तो बस इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।